हेलो ट्रेडर्स, कैसे हो आप लोग? I hope सब अच्छे होंगे। तो हम लोग कल के लिए एनालिसिस करते हैं कि फ्राइडे के दिन मार्केट कैसे बिहेव कर सकता है। उससे पहले मैं आज के बात बता दूं तो अपना आज का सीपीआर इधर था और उससे बहुत ज़्यादा नीचे मार्केट आज बहुत बड़ा गैप डाउन से ओपन हुआ। गैप डाउन ओपन होने के बाद ये मैं मार्क किया था वीकली सीपीआर। इसका मतलब ये था फ्रेंड्स कि ये एक वीकली सीपीआर का जोन था और वीकली सीपीआर का जोन के अंदर अगर मार्केट रहता है तो वो क्या करता है ना कि साइडवे मूव देता है। तो हमें वन डे का टाइम फ्रेम में, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम में हमें साइड में मूव दिखता है। इसी रीज़न से यहाँ तक मैंने दिया था कि ट्रेड नहीं करना था। और देखिए यहाँ ब्रेक हुआ तो अपना एक टारगेट अचीव हुआ, दूसरा टारगेट यहाँ तक था जो कि अप्रोक्स फिफ्टी परसेंट अचीव हुआ हमारा। ठीक है, ये हुआ आज के बाद। अब चलिए कल का बात करते हैं, कल मार्केट में कैसे बिहेव कर सकता है। इसके लिए चलिए मैं टुमारो सीपीआर लगाता हूँ, फिर देखते हैं। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं तीन कंडीशन के साथ आप लोग को दिखाता हूँ कि अगर मार्केट में गैप अप, गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपन होता है तो मार्केट में क्या क्या हो सकता है। तो सबसे पहले मैं फ्लैट का बात करता हूँ। ठीक है, तो अभी आप यहाँ टाइम देखो पंद्रह सोलह हुआ है। ठीक है, तीन बज के सोलह मिनट हुआ, मतलब अप्रोक्स चौदह मिनट बाकी है, तेरह मिनट बाकी है मार्केट बंद होने में। ठीक है, तो मैं मानता हूँ कि इस रेंज में मार्केट बंद होगा। ठीक है, इस रेंज में मार्केट बंद होगा। और यहाँ अपना सीपीआर है, कौन सा सीपीआर है अपना? मंथली, यहाँ अपना डेली सीपीआर है। ये है अपना डेली सीपीआर, जो तीन लाइन आपको दिख रहा है वो डेली सीपीआर है। और ये अपना क्या है, वीकली सीपीआर। तो अगर market below below daily CPR और बिलो वीकली सीपीआर रहेगा तो क्या हम लोग मानते हैं, बेयरिश मार्केट मानते हैं। ठीक है, बेयरिश मार्केट मानते हैं। तो इसमें क्या सिस्टम हो सकता है और हम लोग कैसे इसमें ट्रेड कर सकते हैं, चलिए वो देखते हैं, मैं दिखाता हूँ आप लोग को। तो अगर मार्केट कल इसी रेंज में ओपन होता है, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ से रेसिस्टेंस लेगा जो कि अपना सीपीआर है। सीपीआर से मार्केट रेसिस्टेंस लेगा और सीपीआर पे मार्केट अगर रेसिस्टेंस लेगा और वहाँ पे जैसे ही हमें रेड कैंडल दिखेगा तो ये होगा कल का प्रीवियस डे लो। ठीक है, प्रीवियस डे लो, और फिर ये है अपना एस वन। तो S one previous day low तक के लिए हम लोग एक छोटा सा स्कैल्पिंग कर सकते हैं। उसके बाद का मैं बताता हूँ। उसके बाद का जो मैं ये पॉइंट नीचे लगाया हूँ ये क्या है, तैंतीस हज़ार जो लेवल है वो क्या है। एक तो ये साइकोलॉजिकल नंबर है जो कि राउंड फिगर है, ठीक है। और दूसरा चीज़ मैं आपको दिखाऊं तो चलिए वन आवर का चार्ट में देखते हैं क्या है वो। आप देखो फ्रेंड, यहाँ पे वन आवर का चार्ट है, इसमें ये जो आपको दिख रहा तैंतीस हज़ार नौ, ये क्या है, ये है प्रीवियस वीक लो। मतलब इससे पहले वीक में जो यहाँ पे लो बनाया था इस कैंडल ने, इस रेड कैंडल ने, वो अपना यहाँ पे मार्क है। तो अगर प्रीवियस वीक का लो ब्रेक हो गया तो कल एक बहुत बड़ा मूव दिख सकता है डाउनफॉल में। ठीक है, आप लोग समझ रहे हो।
मैं फिर से बता देता हूँ कि अगर फ्लैट खुले तो क्या होगा कि अगर मार्केट कल इसी जोन में ओपन हो, ठीक है, और इधर से आएगा तो मार्केट यहाँ तक या फिर यहाँ तक हम लोग छोटा सा स्कैल्पिंग करेंगे। और अगर ये तीनों जोन ब्रेक हो जाता है, मतलब R S one previous day low और ये जो तैंतीस हज़ार का जोन है, तीन जोन अगर ब्रेक हो गया तो हमें एक अच्छा सा डाउनफॉल यहाँ से मार्केट में दिख सकता है, ठीक है। ये हुआ फ्लैट का। अब चलिए गैप डाउन का बात करते हैं कि अगर मार्केट कल इधर कहीं ओपन होता है, ठीक है, इधर कहीं ओपन होता है मार्केट, तो क्या हो सकता है कि यहाँ से मार्केट फिर से सपोर्ट लेके, क्योंकि प्रीवियस डे लो है, यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके सीपीआर तक अट्रैक्ट हो सकता है, ठीक है। और अगर इसे ब्रेक कर देता है मार्केट कल तैंतीस हज़ार को, तो मार्केट एक अच्छा सा फिर से डाउनफॉल दे सकता है हमें। ओके, हमें दो पॉइंट पता चल गया। अब तीसरा पॉइंट कि अगर मार्केट गैप अप खुलता है, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है, ठीक है, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो कहाँ होगा, वीकली सीपीआर के अंदर। और वीकली सीपीआर के अंदर होगा तो आप देख रहे हो ये मिडिल सीपीआर है, तो सेंट्रल पाइवट पॉइंट होता है, तो बीच वाला इसका लाइन है, और वहीं से मार्केट आज देखो कि दो तीन बार रिजेक्शन लिया है, ठीक है। आप देख सक, देख सकते हो कि एक बार यहाँ पे, एक बार अप्रोक्स जाकर यहाँ पे रिजेक्शन लिया है। तो अगर यहाँ पे आएगा तो फिर हो सकता है फिर ये मिड सीपीआर इसको रिजेक्शन देगा और डेली सीपीआर के पास आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए अगर इसको गैप अप ओपन होना पड़ेगा और अगर बुलिश ट्रेंड बनाना पड़ेगा तो ये हमारे लिए बुलिश कब होगा, जब सीपीआर के तो ऊपर हो ही, ऊपर से सेंट्रल पाइवट और ऊपर से टॉप पाइवट जो है दोनों को ब्रेक करके मार्केट तैंतीस हज़ार आठ सौ अंठानवे मतलब तैंतीस हज़ार नौ सौ का क्रॉस कर लेगा मार्केट, तो समझ जाइए कि हम अच्छा सा एक मूव मिल सकता है। तो सिंपल सा मैं बता दूं तो कल फ्राइडे है, उसके लिए तैंतीस हज़ार नौ सौ से लेके तैंतीस हज़ार जो नौ सौ पॉइंट का जोन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको लग रहा है पॉइंट ज़्यादा है तो इंपॉर्टेंट कैसे है, क्योंकि इतना जो जोन होगा वो तो हमें ट्रेड करना ही नहीं है, क्योंकि सीपीआर के अंदर है। और जब मार्केट वीकली सीपीआर के अंदर आता है तो हम लोग डेली में ट्रेंड देखते हैं कि डेली में कौन सा ट्रेंड है, उसी ट्रेंड से हम लोग फॉलो करते हैं। मतलब मान लो कि वीकली सीपीआर के कल मार्केट अंदर है, ठीक है, लेकिन डेली सीपीआर में मार्केट अगर ऊपर जा रहा तो हम लोग क्या करेंगे, बुलिश ट्रेड यहाँ ले सकते हैं। लेकिन अगर डेली सीपीआर के अंदर रहेगा तो हमें ट्रेड नहीं करना है, ठीक है। इतना आप समझ गए। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया कौन कौन सा पॉइंट पे मैं बाई करना है, सेल करना है, आपको सबको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.